दो विधानसभा में उपचुनाव होने हैं और इन दोनों जगहों पर अब तेजस्वी यादव की राहें लगातार मुश्किल होती जा रही हैं। सबसे पहले उनके साथ ही कांग्रेस अब उनके दुश्मन हो गए हैं और साफ तौर पे ऐलान कर दिया है कि कांग्रेस इन दोनों जगहों पर चुनाव जीते या ना जीते, लेकिन वो आरजेडी को किसी भी शर्त में चुनाव जीतने नहीं देगी, क्योंकि आरजेडी ने कांग्रेस के साथ छल किया है, धोखा किया है। और अब तेज प्रताप यादव भी कोई कोर कसर नहीं छोड़ रहे हैं। बाकायदा आज तेज प्रताप यादव ने डॉक्टर अशोक राम से मुलाकात की। डॉक्टर अशोक राम जो कांग्रेस के नेता हैं, 2020 के विधानसभा चुनाव में कुशेश्वरस्थान से चुनाव लड़ा और इस बार उपचुनाव में कुशेश्वरस्थान से उनके बेटे अतिरेक को टिकट दिया गया है और तेज प्रताप यादव ने डॉक्टर अशोक राम से मुलाकात की। अब आप इशारा समझ सकते हैं कि तेज प्रताप यादव क्या मैसेज देना चाहते हैं। आज ही मुलाकात तेज प्रताप यादव की बाकायदा डॉक्टर अशोक राम से हुई। वहीं अब एक बड़ी और बड़ी खबर है, बाकायदा बता दें कि तारापुर विधानसभा क्षेत्र से तेज प्रताप यादव अपना एक निर्दलीय प्रत्याशी उतारने जा रहे हैं, जो छात्र जनशक्ति परिषद का मुंगेर प्रमंडल का अध्यक्ष है संजय कुमार। तो एक बड़ी खबर है, तेज प्रताप यादव ने तेजस्वी यादव को कमजोर करने के लिए पूरी रणनीति बना ली है और अब खुल्लम खुल्ला बागी हो गए हैं। और बकायदा सबसे पहले वो कुशेश्वरस्थान के जो प्रत्याशी हैं उनके पिता से मुलाकात करते हैं, जो 2020 में बकायदा कांग्रेस के प्रत्याशी रहे थे। और अब एक बड़ा ऐलान बकायदा बता दें कि छात्र जनशक्ति परिषद के प्रदेश अध्यक्ष प्रशांत प्रताप यादव ने की है और कहा है कि संजय कुमार तारापुर से निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे और छात्र परिषद उनकी भरपूर मदद करेगा। तो साफ तौर पे बता दें कि संजय यादव जाति से आते हैं और बकायदा उन्होंने मैकेनिकल इंजीनियरिंग की पढ़ाई की है, पंद्रह साल तक रूस में रहकर नौकरी की और इस वक्त बिहार में रह रहे हैं। इनके बारे में बता दें कि इन्होंने बकायदा 2005 में निर्दलीय चुनाव लड़ा और 2010 में कांग्रेस के टिकट से चुनाव लड़ा था। इसके अलावा बता दें कि संजय कुमार ने बकायदा साफ तौर पे कहा कि तारापुर में बहत्तर हजार यादव हैं, तो आप समझ सकते हैं कि उनका इशारा किस तरफ है, क्योंकि 2019 का लोकसभा चुनाव आपको याद होगा, जहां पर जहानाबाद में तेज प्रताप यादव ने अपने एक करीबी को बकायदा लोकसभा चुनाव का टिकट दिया था और वहां पर तेज प्रताप यादव की वजह से जेडीयू के चंद्रेश्वर चंद्रवंशी की राह आसान हो गई थी और वहां से आरजेडी के प्रत्याशी की हार हो गई थी। तो तेज प्रताप यादव ने भी मोर्चा खोल दिया है, क्योंकि आपको पता होगा कि कल ही शिवानंद तिवारी ने साफ तौर पे कहा था कि तेज प्रताप यादव ने खुद एक अलग संगठन बना लिया है और वो आरजेडी से खुद ब खुद अलग हो गए हैं और बाकायदा आरजेडी की तरफ से न उन्हें इस बात को लेकर अलाउ किया गया कि न वो आरजेडी के नाम का इस्तेमाल कर सकते हैं, न ही लालटेन चिन्ह का, तो खुद ब खुद वो पार्टी से अलग हो गए हैं। और आज कल ये बयान दिया गया और आज तेज प्रताप यादव ने बाकायदा तेजस्वी को लेकर खुला मोर्चा खोल दिया है एक वक्त में जब कांग्रेस ये ऐलान कर चुकी है कि वो किसी भी शर्त में आरजेडी को चुनाव जीतने नहीं देगी, उस वक्त में तेज प्रताप यादव कुशेश्वरस्थान के प्रत्याशी के पिता से जाकर मिलते हैं, जो 2020 में कांग्रेस के प्रत्याशी थे, चुनाव लड़ा था। वहीं तारापुर से छात्र जनशक्ति परिषद के मुंगेर प्रमंडल के अध्यक्ष संजय कुमार को निर्दलीय चुनाव लड़ाने की तैयारी में है। तो साफ है कि तेज प्रताप यादव तेजस्वी यादव की राह मुश्किल कर सकते हैं। और जो इतिहास रहा है 2019 का, वो भी बताता है कि तेज प्रताप यादव अगर अपना प्रत्याशी उतारते हैं तब सत्ता पक्ष के नेताओं को तेजस्वी यादव पर हमला करने का मौका मिलेगा। सब मिलाकर देखें तो विधानसभा उपचुनाव काफी दिलचस्प हो गया है और जैसे ही कुछ नया अपडेट इसको लेकर आएगा उसे हम आपको तलाह करेंगे। आप देखते रहें जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।